नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कैसे आप अपने शरीर में khoon ki kami को आसानी से पूरा कर सकते हैं। शरीर में khoon ki kami होना एक आम समस्या है। एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में अधिकतर महिलाएं और बच्चे khoon ki kami के समस्या से पीड़ित हैं। khoon ki kami को मेडिकल भाषा में Anemia कहा जाता है। यह रोग तब होता है जब लाल रक्त कोशिकाओं में hemoglobin का लेवल कम हो जाता है। आइए जानते हैं कैसे आप अपने खानपान से hemoglobin और Iron की कमी को पूरा कर सकते हैं। नंबर एक, खून की कमी होने पर चुकंदर खाने की सलाह दी जाती है। शरीर में Iron की कमी को दूर करने का सबसे अच्छा स्रोत चुकंदर है। चुकंदर खाने से hemoglobin बढ़ता है। नंबर दो, पालक के सेवन से शरीर में Iron की कमी को आसानी से पूरा किया जा सकता है क्योंकि यह Iron, विटामिन और खनिजों से भरपूर होता है। यह प्रतिरक्षा तंत्र और hemoglobin को बढ़ावा देने और Anemia की समस्या को रोकने में मदद करता है। नंबर तीन, अनार में विटामिन सी और Iron भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अनार का सेवन करने से शरीर में रक्त का संचार बढ़ता है और यह Anemia से लड़ने में भी मदद करता है। इसके अलावा अनार कमजोरी और थकान को भी दूर करता है। नंबर चार, टमाटर विटामिन सी, बीटा कैरोटिन और विटामिन ई का अच्छा स्रोत होता है, जो हमारे शरीर में Iron की कमी दूर करने के लिए फायदेमंद है। टमाटर को आप सलाद या इसका सूप भी पी सकते हैं। नंबर पाँच, नट्स और बीज में अधिक मात्रा में पोषक तत्व पाए जाते हैं। शरीर में Iron की कमी को पूरा करने के लिए आप अपनी डाइट में काजू, पिस्ता, अखरोट, मूंगफली, बादाम, सूरजमुखी के बीज और कद्दू के बीज आदि को शामिल कर सकते हैं। नंबर छह, hemoglobin बढ़ाने के लिए आप हरी सब्जियां अपनी डाइट में जरूर शामिल करें। हरी सब्जियों में Iron काफी मात्रा में होता है। आप लाल रंग के फलों को भी डाइट में शामिल करें। नंबर सात, काले चने में Iron की काफी अच्छी मात्रा पाई जाती है। इसके सेवन से आप अपने शरीर में khoon ki kami को आसानी से दूर कर सकते हैं। काले चनों को आप सुबह नाश्ते में या फिर शाम के स्नैक्स में खा सकते हैं। नंबर आठ, रेड मीट में विटामिन ए और विटामिन डी, जिंक, Iron और पोटेशियम काफी होता है, जो हमारे शरीर में hemoglobin की कमी को दूर करने के साथ हमारी हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए लाभदायक होता है। अगर आपको मेरी दी गई जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को Subscribe करें और वीडियो को like एंड share जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।